हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल easy method में। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज की वीडियो में देखिए, ये पुराना दुपट्टा था, बीच में से फट गया था, तो इसकी वरतों करूँगी। इससे सुंदर सुंदर पैच आपके साथ बनाने का आइडिया शेयर करती हूँ। ये देखिए, एक मैंने पीस तैयार किया है। सबसे ऊपर मेन फैब्रिक, बीच में प्लास्टिक शीट और नीचे लाइनिंग लगाकर ये पीस मैंने तैयार कर लिया था। ये देखिए, ये कपड़े का सीधा साइड है। इस तरीके से देखिए मैंने एक चूड़ी रखी है और इसके ऊपर इस तरीके से निशान लगाया है। आप कोई भी प्लेट कटोरी की वरतों करके भी इसके ऊपर गुलाई में इस तरीके से निशान लगा सकते हैं। कोई भी आपके पास चीज़ है गुलाई वाली तो वो निशान लगा सकते हैं। देखिए, इस तरीके से निशान लगाने के बाद जो मैंने दुपट्टा लिया है, ये शिफॉन का दुपट्टा है। आप कोई भी नेट के दुपट्टे की वरतों भी कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से दुपट्टा इसके ऊपर रखना है और जो हमने निशान लगाया था उसके ऊपर देखिए इस तरीके से सिलाई लगानी है, क्योंकि ये शिफॉन का दुपट्टा होता है या नेट का दुपट्टा होता है, उससे जो नीचे निशान लगाया है वो आराम से नज़र आ जाता है। इस तरीके से दुपट्टे को रखें और उसके ऊपर सिलाई लगा दें। ये देखिए, इस तरीके से ये गुलाई में मैंने सिलाई लगा दी है। अब देखिए, जो सिलाई लगाई थी उससे दुपट्टे को एक्स्ट्रा छोड़ना है। ये देखिए, 2.5 इंच के करीब आप इसमें दुपट्टे को एक्स्ट्रा छोड़ दें, बाकी दुपट्टा कट कर दें। ये देखिए, इस तरीके से मैं कट कर देती हूँ। इस तरीके से इसका डिज़ाइन भी बहुत सुंदर बनके तैयार हो जाता है। ये देखिए, मैंने कट कर दिया है। बाकी दुपट्टे को अभी एक साइड कर देती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से कट करने के बाद सुई धागा लेना है और सुई धागे से देखिए इस तरीके से किनारे पर सुई धागे से सिलाई लगानी है। ये देखिए, इस तरीके से बड़े-बड़े टांके लगाने हैं। जिस तरीके से हम कच्चा करते हैं उस तरीके से ये टांके लगाने हैं। ये देखिए, इस तरीके से पूरी गुलाई में इस तरीके से ये सिलाई लगानी है और जो धागा सुई में डाला था उसको भी आपने डबल करके डालना है, ताकि जब हम इस धागे को खींचे तो टूट ना जाए। मजबूत धागा आपने यूज़ करना है। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद धागे को हल्का सा खींच दें। ये देखिए, इस तरीके से धागे को खींचना है और ये देख सकते हैं कि कितना सुंदर ये फ्लावर बनके तैयार हो गया है।
अब सुई को नीचे वाली साइड से देखिए निकालते दो तीन टांके लगा दें। अगर आप चाहें तो इस तरीके से भी ये फ्लावर रख सकते हैं, पर मैं इसके ऊपर मोती लगा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से मैं इसके ऊपर मोती लगा देती हूँ। मोती लगाने से ये और सुंदर फ्लावर बनके तैयार हो जाएगा। इस तरीके से हम पुराने दुपट्टे से बहुत सुंदर पैच बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने चार पांच इसमें मोती लगा दिए हैं। मोती लगाने से देखिए ये और ज़्यादा सुंदर बन गया है। कि इसके ऊपर मैंने मोती लगाए हैं। अगर आपके पास स्टोन है तो आप ग्लू गन से स्टोन भी लगा सकते हैं। ये डिज़ाइन आप कुर्ती के ऊपर भी डाल सकते हैं। ये डिज़ाइन आप दुपट्टे के ऊपर भी डाल सकते हैं। दुपट्टा भी बहुत सुंदर लगता है। अगर आप बेड शीट बनाना चाहते हैं तो बेड शीट भी बना सकते हैं। टेबल रनर बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से वो भी बना सकते हैं। ये सर्कल आप छोटे साइज़ में भी बना सकते हैं, बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं। बनाने का तरीका सेम रहेगा, साइज़ आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बस दुपट्टे को रखते जाएं और दुपट्टे के ऊपर सिलाई लगाते जाएं। फिर किनारे से बड़े-बड़े टांके लेते हुए इसको सिलाई करना है और सिलाई करने के बाद धागे को आप खींच दें। इस तरीके से ये सुंदर फ्लावर बनके तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा है उनका दिल से धन्यवाद करती हूँ। इस तरीके से ही हम पुरानी चीज़ों की, पुराने कपड़ों की वरतों करके घर के लिए बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें तैयार कर सकते हैं, जिनको बनाने के लिए कोई भी खर्चा नहीं होता और ये फ्री में बन के तैयार हो जाती हैं। देखिए जब सूट के साथ दुपट्टा होता है, सूट तो कई बार ख़राब हो जाता है क्योंकि दुपट्टे की इतनी वरतों नहीं होती, दुपट्टा न्यू का न्यू बना रहता है, क्योंकि हम और सूट के साथ वो दुपट्टा नहीं ले सकते क्योंकि मैचिंग नहीं होती है। कभी कभार ही फ्रेंड्स वो मैचिंग हो पाती है, वरना वैसे ही बेकार दुपट्टे पड़े रहते हैं। इस तरीके से हम उनसे बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें बना सकते हैं। अगर देखिए आपका दुपट्टा बीच में से कभी-कभी फट जाता है, फट भी गया है तो पैच उससे भी आप बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से जितने आप चाहें राउंड में ये फ्लावर बना सकते हैं। देखिए जो मैंने कपड़े का पीस तैयार किया था, इसकी साइडें फिनिश हैं। अगर आपकी साइडें फिनिश ना हों तो आप इस तरीके से डबल फोल्ड करके पहले सिलाई लगा दें, इसकी साइडें फिनिश हो जाएंगी। देखिए ये मेरे पास एक लेस का बचा हुआ पीस था, मैंने एक दुपट्टे के ऊपर लगाई थी, थोड़ा इसका पीस बच गया था तो इसके ऊपर देखिए इस तरीके से मैं लगा देती हूँ।
ये लेस
ये आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर ये डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। इस तरीके से बड़े साइज में, छोटे साइज में, जिस साइज़ में भी आपको ज़रूरत है उस साइज़ का ये तैयार कर सकते हैं। बाकी आप देख सकते हैं कि इसको बनाना भी आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जो ज़्यादा सिलाई का काम नहीं करते या जिनको सिलाई नहीं आती वो भी इस आसान तरीके से ये पैच वर्क कर सकते हैं। जी आप देख सकते हैं कि टेबल रनर बनके तैयार हो गया है, क्योंकि मेरे पास एक छोटा टेबल था उसके लिए ही ये मैंने बनाया है। सेकंड आइडिया आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर फ्लावर आप मशीन से नहीं बनाना चाहते तो हाथ से बनाने का भी आसान तरीका मैं शेयर करती हूँ। देखिए मैंने कपड़े का पीस लिया था, उसके सेंटर में निशान लगा दिया है। ये एक ही मेरे पास स्टोन है, तो सबसे पहले मैं सेंटर में इसको लगा देती हूँ। ये देखिए ये सुई धागे से ही बन जाएगा, इसके ऊपर मशीन चलाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इस तरीके से सुई धागे से स्टोन को मैं जोड़ देती हूँ। ये देखिए जोड़ने के बाद ये एक और कपड़े का पीस लिया है, ये भी दुपट्टा था उसकी साइड से ये कट हुआ था तो उससे ही ये मैं फ्लावर बनाऊंगी। ये देखिए सबसे पहले आपने डबल करना है, फिर दोनों साइड से फोल्ड करना है। ये देखिए अब नीचे से सुई से इसमें टांके लगाने हैं। ये देखिए इस तरीके से पक्के से आप टांके लगा दें। इसके ऊपर भी मैं मोती लगा देती हूँ। अगर आप चाहें तो मोती लगा सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो वैसे भी रख सकते हैं। मेरे पास ये मोती हैं तो मैं इनको लगा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से ये मोती लगाने हैं। फ्रेंड्स देखिए आगे फेस्टिवल आने वाले हैं, तो इस तरीके से हम घर के लिए बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें तैयार कर सकते हैं जिनके ऊपर कोई भी खर्चा नहीं होता और ये आसानी से बन जाती हैं। ये देखिए मैंने मोती लगा दिए हैं। अब ऊपर से देखिए कट कर देती हूँ। ये देखिए फ्लावर की कितनी सुंदर शेप बनके तैयार हो गई है।
इस तरीके से ही हम छोटे छोटे फ्लावर का भी ये रुमाल तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैं फिर से बताती हूँ, कपड़े को फोल्ड करना है और दोनों साइड से गुलाई में फोल्ड करते हुए ये देखिए इस तरीके से बनाना है। ये देखिए इस तरीके से नीचे टांके लगाने हैं, पक्के से और मजबूती से ये टांके लगाएं। ये देखिए इसके ऊपर भी मैं मोती लगा देती हूँ। इस तरीके से ही बहुत सुंदर चीज़ें घर के लिए बन जाती हैं। अगर इस तरीके की चीज़ें हम मार्केट में लेने जाते हैं काफ़ी महंगी मिलती हैं, तो हम इनको घर पर आसानी से बना सकते हैं। ये आइडिया तो ऐसा है कि बिना सिलाई मशीन के भी आप बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बनाने हैं, आप जितने चाहें उतने बना सकते हैं। ये देखिए मैंने फ्लावर बना दिए हैं, बीच में छोटे-छोटे पीस थे कपड़े के, वो भी रख कर उनके ऊपर मोती लगा दिए हैं। तो ये देख सकते हैं ये भी कितना सुंदर डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। अब इसकी चारों साइड पाइपिंग से मैं फिनिश कर लेती हूँ। ये देखिए पाइपिंग से चारों साइड फिनिश करने के बाद ये भी सुंदर रुमाल बनके तैयार हो गया है। देखिए मैंने बीच में बस एक फ्लावर बनाया है। अगर आप बड़े साइज़ में बनाते हैं तो आप इसमें और फ्लावर भी बना सकते हैं। मैंने बस आपके साथ फ्लावर बनाने का डिज़ाइन शेयर किया है। अगर इस तरीके से एक फ्लावर भी बना देते हैं वो भी काफ़ी सुंदर लगता है।